हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे SSC MTS exam का रिव्यू देखेंगे। 6 जून में आपके क्या क्या एक्सेप्टेड क्वेश्चन आ सकते हैं। सेकंड फेज जो चलेगा यहाँ पर 13 से 20 जून के बीच में SSC MTS का सेकंड फेज है, तो उसमें एक्सेप्टेड क्वेश्चन कौन-कौन से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो, तो उन प्रश्नों को हम देखेंगे जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं। चलिए चलते हैं हमारे लेक्चर की ओर, देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला जो प्रश्न है आपके सामने, जी हाँ, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कब हुई थी? ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? तो सही उत्तर है इसका बोध गया। कहाँ पर? बोध गया में। फिर अगला जो है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना करी थी स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। अगला प्रश्न है, पंजाबी भाषा के भाषा की लिपि कौन सी है? तो इसकी पंजाबी भाषा की लिपि है गुरुमुख लिपि। जी हाँ, कौन सी लिपि है? गुरुमुखी लिपि है। अगला है आपके सामने यहाँ पर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट बहुत बार एग्जाम में आया, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? ठीक है, सबसे साउथर्न पार्ट कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है कन्याकुमारी। क्या है? कन्याकुमारी। भारत में सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है? ठीक है, किस राज्य में होता है सबसे पहले सूर्योदय? तो अरुणाचल प्रदेश में होता है। कहाँ पर होता है? अरुणाचल प्रदेश में। और उगते सूरज का देश कहा जाता है जापान को। जी हाँ, जापान को उगते सूरज का देश कहा जाता है। और भारत में सबसे पहले सूर्य आता है आंध्र सॉरी अरुणाचल प्रदेश में। चलिए अगला देखते हैं, यहाँ पर दोनों के दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये विज्ञान से प्रश्न है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इंसुलिन का प्रयोग जो होता है मधुमेह, जिसे डायबिटीज़ नामक रोग के नाम से हम जानते हैं, जिसमें इंसुलिन नामक हार्मोन स्रावित होना बंद हो जाता है शरीर में, तो इंसुलिन का इंजेक्शन लगाया जाता है। अगला है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नया नया कितनी बार एग्जाम में आ चुका है SSC MTS में, तो ध्यान रखिएगा असम का है। अगला है, कौन सा विटामिन आंवले में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में मिलता है या फिर पाया जाता है? तो विटामिन सी जो है आंवले में प्रचुर मात्रा में। विटामिन सी की विशेषता अगर मैं कहूँ तो घाव को भरने के लिए, घाव को भरने के लिए कौन सा विटामिन रहता है? तो विटामिन सी घाव को भरने में मदद करता है। ठीक है, प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाता है तो कौन सा है? विटामिन सी। बिल्कुल याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला जो आ रहा है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। जी हाँ, फर्स्ट जनरल गवर्नर कौन था? तो विलियम बेंटिंक। ठीक है, कौन था? विलियम बेंटिंक। और इनकी विशेषता बता दूं, विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा का अंत करा था। किसका? सती प्रथा का अंत विलियम बेंटिंक ने करा था। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? कागज का आविष्कार हुआ था चीन में। जी हाँ, कहाँ पर हुआ था? चीन में आविष्कार हुआ था कागज का।
जो पेड़ से प्राप्त करते हैं सेलुलोज, उससे बनता है। अगला है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? बचपन का नाम था सिद्धार्थ। क्या था? सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो सर्वोच्च सेनापति होता है राष्ट्रपति, जिसे हम प्रेसिडेंट के नाम से जानते हैं। अगला है, रतौंधी जो होती है बीमारी कौन से विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से होती है। विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है गाजर। जी हाँ, गाजर जो है यहाँ पर विटामिन ए का सबसे बेस्ट सोर्स है गाजर। अगला है आपके सामने, जी हाँ, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तमिलनाडु। किस राज्य का है? तमिलनाडु। ठीक है, गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये है पंजाब का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो नए स्टूडेंट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा यहाँ पर, और नीचे telegram channel की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है तो वहाँ पर ज्वाइन करिएगा फ्री नोट्स और pdf के लिए। चलिए अगला क्या है, टेलीविज़न इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टेलीविज़न का आविष्कार किसने करा था? तो ध्यान रखिएगा जॉन लोगी बेयर्ड्स के द्वारा करा गया था। भारत की पहली महिला शासिका कौन सी थी? रजिया सुल्तान। याद रखिएगा कौन सी थी? रजिया सुल्तान, 1236 में बनी थी। अगला है मछ मछली किसके सहायता से यहाँ पर सांस लेती है? तो गलफड़, जिसे अपन गिल्स के नाम से जानते हैं, तो ध्यान रखिएगा मछली इसकी सहायता से सांस लेती है। अगला है इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? One of the most SSC favourite question, Bhagat Singh के द्वारा। जी हाँ, किसके द्वारा? भगत सिंह। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो अमृतसर 1919 में हुआ था। जी हाँ, 13 अप्रैल 1919 अमृतसर में हुआ था। इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन, कहाँ पर और ईयर पूछा जाता है। अगला है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? एरिया के अकॉर्डिंग है गोवा। गोवा की राजधानी है पणजी। अगला है ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो ये सही उत्तर है यहाँ पर केरल। अगला है दिल्ली की राज दिल्ली भारत की राजधानी कब बना? 1911 में। कब बना था बच्चों? 1911 में। अगला प्रश्न है सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे चमकीला ग्रह है शुक्र। कौन सा है? शुक्र। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो बाघ है। कौन है? बाघ, टाइगर। अगला है भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो मोर है। फिर उसके बाद भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव जो 2009 में घोषित करा गया था तो गंगा डॉल्फिन है। जी हाँ, गंगा नदी में एक रेत मछली रहती है शुद्ध पानी की, उसे डॉल्फिन है, तो जिस कारण से इसे 2009 में राष्ट्रीय जलीय जीव को घोषित किया गया है।
भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है बच्चों? तो भारत का राष्ट्रीय फल है आम। ठीक है, तो ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थे आपके प्रश्न। नेक्स्ट इसमें हम मिलते हैं। Thank you so much for watching and share जरूर करिएगा।